Hi everyone, welcome again in KBC KESHAV BHANU CLASSES में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे ही आपको पता है, हम रीट लेवल फर्स्ट और सेकंड के लिए मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं। आज हम रीट लेवल सेकंड के लिए एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है वर्ग एवं वर्गमूल, घन एवं घनमूल, है ना। इसको हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। ध्यान से पढ़ना, क्वेश्चन ज़्यादा हार्ड नहीं आते हैं। बेसिकली इसी इतने 25 ये जो लिखा हुआ है इसी से आपका काम चल जाएगा, क्योंकि उस तरह के लेवल्स का आपसे पूछा भी नहीं जा रहा है, परंतु पूछा जा सकता है इस बार, लेवल हाई आ सकता है इस बार, तो हम तो प्रिपेयर अच्छी तरीके से करने वाले हैं। तो सारी ट्रिक्स बताऊंगा किस तरह आपको वर्ग निकालना है, कैसे वर्गमूल निकालना है, कैसे घन निकालना है, कैसे घनमूल निकालना है। तो स्टार्ट करता हूं आज की क्लास। पहले तो आपको ये याद होने चाहिए सब, 25 तक तो स्क्वायर याद होनी चाहिए और कम से कम 10 तक तो क्यूब याद होने चाहिए। ये तो कंपलसरी है, ये याद होंगे तो सीधे सीधा डायरेक्ट डायरेक्ट आपको आंसर आ जाएगा। अब वर्ग याद है तो वर्गमूल तो याद हो ही जाएंगे। जैसे मैं पूछूं 441 का वर्गमूल क्या होगा, तो इसका उल्टा सोच लोगे 21 हो जाएगा। ठीक है सर। तो होता क्या है वर्ग? वर्ग होता है किसी संख्या का उसी संख्या से गुणा करना, यानी x का वर्ग क्या होगा, x स्क्वायर, है ना। और घन क्या होता है, उसी संख्या का 3 बार गुणा करना उसी से, यानी x गुणा x गुणा x यानी x क्यूब होता है, ये तो पता ही होगा। वर्गमूल क्या होता है, अंडर रूट, जैसे x स्क्वायर आ गया तो x आ जाएगा और क्यूब है तो इसे शो करते हैं, 3 का हम ऐसे पीछे नीचे साइन दिखाते हैं जो कि x आ गया। ठीक है साहब, आई बात समझ में। या फिर जो भी संख्या दी गई है उसके तीन तीन पेयर बनाइए और आप घनमूल निकाल सकते हैं, उसकी भी चर्चा आगे करेंगे। पहले आपको ये याद होने चाहिए ये सारे क्या है साहब, एक का स्क्वायर एक, दो का चार, तीन का नौ, चार का सोलह, पाँच का पच्चीस, छः का छत्तीस, सात का उनचास, आठ का चौंसठ, नौ का इक्यासी, दस का सौ। ये मैंने आपको नोट्स में दे दिए हैं, नोट्स आप चाहें तो परचेज कर सकते हैं, अभी ऑफर चल रहा है, है ना, आप वीडियो जाके देख सकते हैं। 11 का 121, 12 का 144, 13 का 169, 14 का 196, 15 का 225, 16 का 256, 17 का 289, 18 का 324, 19 का 361, 20 का 400, 21 का 441, बयालीस सॉरी 22 का 484, 23 का 529, 24 का 576 और 25 का 625। ये 25 तक तो याद होने चाहिए और 30 तक याद रहे तो बेस्ट है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और क्यूब तो मिनिमम है सब, 10 तक तो मिनिमम है। एक का स्क्वायर एक का क्यूब एक, दो का आठ, तीन का सत्ताईस, चार का चौंसठ, पाँच का एक सौ पच्चीस, छः का दो सौ सोलह, सात का तीन सौ तैंतालीस, आठ का पाँच सौ बारह, नौ का सात सौ उनतीस और हजार का हजार। ठीक है साहब, दस का हजार। ठीक है, ये याद होंगे ना तो काम बन जाएंगे। अब बात करता हूं मैं आपको, ये स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो आप ले लीजिएगा इसके स्क्रीनशॉट और खुद लिखो तो और ही बेटर रहेगा। ठीक है सब।
अब हम पहले वर्ग निकालना सीखते हैं भाई। किसी संख्या का वर्ग सर मान लो कि कोई बड़ी संख्या आ गई, मान लो हमें तिरपन ही निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे, हमें चौपन ही निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे, मान लो 117 का वर्ग पूछ लिया तो कैसे निकालेंगे। देखो वैसे आ, काफ़ी जो आ, आपको वीडियोस मिलेंगे उसमें कई ट्रिक मिलेंगी, सौ के पास वाले का ऐसा निकालो है ना, पचास के आसपास वाले का ऐसा निकालो। मैं आपको एक ही ट्रिक बताऊंगा, कोई भी हो कैसा भी हो आपको एक ही ट्रिक से करना है। फायदा क्या है, थोड़ा सा लेंथी जरूर हो सकता है परंतु आपके पास समय की कमी नहीं है, आपको ज़्यादा चीज़ें याद करने से अच्छा एक पे ही अच्छे से ट्राई करो, है ना, है ना। एक किक पे आपने दस हज़ार बार प्रैक्टिस कर रखी होगी तो वो किक आपकी एक्सपर्ट हो जाएंगी। तो इसीलिए मैं एक ही ट्रिक बताऊंगा। एक और बताऊंगा मैं, वो भी एकदम सिंपल है, वो तो याद करने के लिए आप बचपन से पढ़ते ही आ रहे हो। देखो जैसे मैं सिंपल से लेता हूं एक बार, 22 का स्क्वायर आपको निकालना है साहब, ठीक है साहब। मुझे पता है आंसर आपको आता है बट थोड़ा सोचो इसमें ना, पैटर्न समझो। तो आपको 22 के आसपास जीरो वाली कोई नंबर लेना है। 22 के आसपास जीरो वाला नंबर क्या है, 20 है साहब। 20 का स्क्वायर करना है, 20 का स्क्वायर आराम से कर सकते हो, कर सकते हैं साहब। मैंने क्या कहा, क्या कहा, क्या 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 कहा कि 22 था साहब, 22 के आसपास जीरो वाली संख्या देखी तो वो 20 है, 20 का स्क्वायर आराम से निकल सकता है। अब 22 का स्क्वायर 20 के स्क्वायर से तो ज्यादा ही होगा, तो इसमें कुछ ऐड करना पड़ेगा। ऐड क्या करना पड़ेगा, इन दोनों का अंतर निकालो। इन दोनों का अंतर कितना आएगा साहब, अंतर आता है साहब दो, ठीक है साहब, 20 और 22 में अंतर आया दो। इस दो को लिखो यहाँ पे, ठीक है साहब, दो को लिखो यहाँ पे। फिर बता रहा हूँ बाईस है, बाईस के आसपास बीस है, बीस का स्क्वायर प्लस करेंगे, अंतर क्या है, दो है, दो के साथ जो गुणा करनी है ब्रैकेट लगा लीजिएगा और इन दोनों संख्याओं को ऐड कर दीजिएगा, बाईस प्लस बीस, यही आपका आंसर है, बाईस प्लस बीस। बीस का स्क्वायर आप आराम से निकाल सकते हो, चार सौ बाईस प्लस बीस कितना होगा, चौवालीस है ना, सॉरी बयालीस, दो दो चार और दो बयालीस, ये कितना हो गया, चार आठ चौरासी आ गया। ऐड करूंगा चौरासी चार सौ में तो चार सौ चौरासी आपका आंसर आ गया। देखो कितना आसान था, है ना, चार सौ चौरासी आपके माइंड में तुरंत आ गया, ठीक है। इस तरह आपको करना है। मैं एक और एग्जाम्पल, कुछ एग्जाम्पल ले लेके आपको बताने की कोशिश करूंगा। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, एक क्या बहुत सारे लेंगे, अभी तो टेंशन क्यों ले रहे हो, अभी तो शुरुआत की है। मैंने कहा साहब तिरपन का स्क्वायर निकालिए साहब, तिरपन का स्क्वायर निकालिए। तो तिरपन का स्क्वायर निकालने के लिए आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना। इसके आसपास वाली संख्या क्या है साहब, पचास है, पचास का स्क्वायर कर लीजिए। माइनस क्या करना है साहब, माइनस करना है, सॉरी माइनस नहीं प्लस करना है। प्लस क्यों करना है, क्योंकि तिरपन पचास से ज्यादा है तो पचास वाले में कुछ ऐड ही करेंगे। तो ऐड करा साहब, अंतर इन दोनों का कितना है, अंतर है साहब तीन, और गुणा क्या कर देनी है, ऐड क्या कर देना है अंदर, पचपन, सॉरी तिरपन निकाल रहे हैं क्या, तिरपन प्लस पचास, बस यही काम करना है। जो भी अंतर आ रहा है, तिरपन और पचास में अंतर तीन का आ रहा है तो तीन से गुणा करनी पड़ेगी। पचास का स्क्वायर आराम से निकाल सकते हो, पचम पच्चीस, पच्चीस सौ आ गया, प्लस थ्री गुणा ये कितना आ गया एक सौ तीन, और एक सौ तीन की तीन से गुणा आराम से कर सकते हो, तीन तिया नौ जीरो तीन एकम तीन। अब तीन सौ नौ को ही तो ऐड करना था भाई मेरे, तो नौ जीरो आठ पच्चीस अट्ठाईस जीरो नौ इसका आंसर हो जाएगा। समझ में आया कितना आसान था, सिंपल सा क्वेश्चन था, इतना आराम से आपको कोई भी मेथड नहीं बता पाएगा। जो आपके सौ के आसपास वाले के लिए ये कर लो, इसमें ये जोड़ दो, वो कर दो, आता सब यहाँ से ये मेरे भाई, और आता है ये भी कहाँ से, ए प्लस बी के होल स्क्वायर से आता है। तो कहानी घुमा घुमा के ट्रिकें बनाई जाती है, तो मुझे ये सबसे बेस्ट लगता है क्योंकि इसमें कोई रगड़ा नहीं है, कितने का भी कुछ भी अंतर हो, कोई भी सौ के आसपास हो या ना हो, अपने को बस अंतर पता होना चाहिए। अब और एग्जाम्पल देखते हैं, और एग्जाम्पल देख लेंगे, है ना। एग्जाम्पल खूब करेंगे अपन, एग्जाम्पल इतने कर लो कि माइंड में एकदम बैठ जाइए कहानी। मैंने कहा साहब आप 67 का स्क्वायर निकालिए, 67 का स्क्वायर निकालिए। अब इसके आसपास वाली संख्या क्या है, ध्यान देखना इस बार, इस बार संख्या है साहब 70, तो 70 का क्या कर दो, स्क्वायर कर दो। अब मुझे ये पक्का पता है जो सड़सठ का स्क्वायर होगा सत्तर के स्क्वायर से तो कम होने वाला है, तो जब ये संख्या बड़ी होती है तो आपको करना होता है माइनस, बस इतना ध्यान रखना, ठीक है साहब, क्योंकि सत्तर के स्क्वायर से तो कम ही आएगा आंसर। कितना कम है साहब, अंतर देखो इन दोनों में अंतर साहब तीन का है और गुणा कर देनी है सड़सठ और सत्तर, यानी सत्तर प्लस सड़सठ कर लो या सड़सठ प्लस सत्तर कर लो, बात तो एक ही है, ठीक है साहब। सात का स्क्वायर उनचास डबल जीरो ये आ गया, माइनस तीन की गुणा किससे करनी है, सत्तर और सत्तर एक सौ चालीस हो जाता, होता साहब, सत्तर और सत्तर एक सौ चालीस होता, परंतु तीन कम कर लीजिए एक सौ सैंतीस होगा साहब। कितना आएगा गुणा करने पे, सात तिया इक्कीस हासिल लगी दो, तीन तिया नौ दस ग्यारह हासिल लगी एक, तीन एकम तीन एक चार, चार सौ ग्यारह साहब, ठीक है साहब। ये माइनस करना है इसमें से, तो 411 को माइनस कर लो, 9 आ जाएगा, यहाँ 8 आ जाएगा, यहाँ 4 आ जाएगा, यहाँ 4 आ जाएगा, चौवालीस एट नाइन इसका आंसर आ गया। तो सड़सठ का स्क्वायर कितना आ गया, चौवालीस एट नाइन, ठीक है साहब। एक बड़ी संख्या ले लेते हैं, बड़ी संख्या ले लो साहब, सड़सठ सड़सठ नहीं लेने हमें, तो 117 ले लेना है, 117 ले लेते हैं, चलो 117 ले लो, कोई भी ले लो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। 117, अब 117 का स्क्वायर करना है तो इसके आसपास वाला कौन सा है साहब, 120 है ना, तो 120 का स्क्वायर लिखो साहब, 120 का स्क्वायर लिखो, माइनस करना पड़ेगा क्योंकि 117 छोटा है 120 से। अंतर कितना है साहब, तीन का अंतर है, और गुणा करने पे क्या आएगा, सॉरी जोड़ना क्या है, 120 प्लस 117। अब मुझे 12 का स्क्वायर पता है एक चौवालीस होता है और दो जीरो और लगेंगे, जीरो है इस कारण। इसमें से माइनस क्या करना है, ध्यान रखना, माइनस करना है, प्लस कर देते हैं कभी बार गलती से, है ना, ध्यान रखना इसका। 120 और 120 240 हो जाता, 240 नहीं, तीन कम है यहाँ पे तो दो सौ सैंतीस हो जाएगा। दो सौ सैंतीस आपका यहाँ गुणा करने हैं, इसकी गुणा करो, सात तिया इक्कीस, सात से लगी दो, तीन तिया नौ, दस ग्यारह, हासिल लगी एक, तीन दूनी छः और एक सात, सात सौ ग्यारह आपको माइनस करना है। तो सात सौ ग्यारह इसमें से माइनस करूंगा, अगेन नौ, यहाँ आठ, यहाँ अब तीन रहेगा, तीन से काम बनेगा नहीं तो तेरह बनेगा, तेरह में से सात घटाऊंगा तो छः बचेगा, यहाँ तीन, एक, एक सौ छत्तीस उन्यासी इसका आंसर आ गया। तो एक सौ छत्तीस उन्यासी इसका आंसर आ गया। तो कोई भी संख्या हो, दो सौ पच्चीस हो, दो सौ पंद्रह हो, एक हजार इक्कीस हो, बस आपको ध्यान रखना है इसके आसपास वाले का आप बना लो, है ना। आपसे इतना ही पूछेगा, थ्री डिजिट में ही ज़्यादा से ज़्यादा एक सौ पच्चीस पूछ लिया, एक सौ पच्चीस नहीं एक सौ उनतीस पूछ लिया तो एक सौ तीस के आसपास हो गई, है ना। तो संख्याएं कुछ भी हो, आप बड़े आराम से इसका स्क्वायर निकाल सकते हो। कैसी लगी ये स्क्वायर की ट्रिक, अच्छी लगी क्या? एक ही हम ट्रिक करेंगे, ज़्यादा माथाफोड़ी करने की जरूरत नहीं है इस टॉपिक में, क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन पूछते नहीं है और जो क्वेश्चन पूछते हैं वो डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं, और जो भी इनडायरेक्ट पूछेंगे इससे हम कर लेंगे, टाइम उतना ही लगता है। अब ये नहीं कि यार सौ के आसपास है तो वो सौ के आसपास एक सौ छह में ही लगेंगी, ये तो भाई साहब एक सौ सोलह में भी लगेंगी, एक सौ छियानवे में भी लगेंगी, है ना। तो ये ज़्यादा बेटर लगती है। आपको क्या लगी ये ट्रिक, कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बड़ा प्रोत्साहन देता है कि हाँ हम आपके लिए कुछ कर रहे हैं, आपको समझ में तो आ रहा है ना, है ना। समझ में आए तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि ये फैमिली बड़ी हो सके और हम आपके लिए और ज़्यादा साधन जुटा सकें। ठीक है साहब, अब बात करते हैं आगे। ये तो होगी स्क्वायर की बात, ठीक है। अब ट्रिक्स होगी इसमें बहुत सारी, आप प्रैक्टिस कीजिएगा अपने हिसाब से। अब मैं आपको एक ट्रिक और बता देता हूं जो कि पांच के लिए होती है यार, है ना, और जो आसान है इसलिए थोड़ा सा ध्यान में रख लीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण भी है। जैसे जब किसी भी संख्या, कोई भी संख्या जो इस तरह हो, x गुना पाँच हो, मतलब एक संख्या जैसे पच्चीस हो गई, पैंतीस हो गई, अंतिम अंक अगर पाँच हो तो इसका जो स्क्वायर होता है वो होता है साहब x गुणा x प्लस वन, x गुणा x प्लस वन गुणा पाँच का स्क्वायर पच्चीस। जैसे पच्चीस का स्क्वायर करना है तो पच्चीस का स्क्वायर करने के लिए दो, दो के आगे क्या आता है तीन, दो गुना तीन करो कितना आया साहब छह, और इसके आगे पच्चीस और लगा दो, छह सौ पच्चीस आपका आंसर आ जाएगा। मैंने कहा पैंतीस का स्क्वायर निकालो तो कुछ नहीं करना, तीन, तीन के आगे क्या आता है चार, चार तीन बारह, पांच का स्क्वायर पच्चीस और लगा दो, बारह सौ पच्चीस।
मैंने कहा साहब आप अपने ग्यारह चलो एक सौ पाँच का निकालो, तो एक सौ पाँच का निकालने के लिए क्या करो, दस की गुणा करो ग्यारह से, तो कितना आएगा एक एक जीरो और पच्चीस आगे लगा दो। तो इस तरह आप जिसके भी पीछे पाँच हो, मैंने कहा साहब पिचहत्तर का निकालो, है ना, पिचहत्तर का स्क्वायर निकालो तो सात गुना आठ, आठ सात छप्पन इंटू पच्चीस कर लो, बस यही आपका आंसर होने वाला है। ठीक है साहब, तो इस तरह आप इन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। स्क्वायर की दो ट्रिक बता दी, बहुत है इतना आपके लिए, ज्यादा इससे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब जाते हैं वर्गमूल में, और वर्गमूल से मैं भी जाने से पहले ये जो वर्ग निकालने होते हैं इसको आप ऑप्शन से भी कर सकते हैं। कैसे साहब, उसके लिए एक चीज ध्यान रखिएगा, परफेक्ट स्क्वायर होनी चाहिए संख्या। परफेक्ट स्क्वायर का मतलब क्या होता है, पूर्ण वर्ग आनी चाहिए, पूर्ण वर्गमूल निकलना चाहिए। देखो समझो, मैंने कहा कोई संख्या क्या है, उसका अंतिम अंक एक है, संख्या का अंतिम अंक का अंतिम अंक, और यहां मैं वर्ग का अंतिम अंक लिख रहा हूं, ठीक है। यदि संख्या एक हुई तो स्क्वायर करूंगा, एक का स्क्वायर क्या आएगा, एक ही आएगा। साथ में अगर नौ हुई तो नौ का स्क्वायर क्या आएगा, नब्बे नब्बे इक्यासी, तो लास्ट का अंक जो उसका भी क्या आएगा, एक आएगा। ठीक है साहब, मैंने कहा दो है, दो का स्क्वायर क्या होगा, चार होगा, तो अंतिम अंक क्या आएगा, चार आएगा। ठीक है साहब, और आठ का स्क्वायर भी करूंगा तो आठों आठों क्या होता है, चौसठ होता है, तो लास्ट में चार ही आएगा। तो अंतिम अंक अगर दो है, अंतिम अंक जैसे मैंने कहा एक सौ बारह का स्क्वायर ऑप्शन में देखना है, तो ऑप्शन में बस वही चेक करो, दो का स्क्वायर क्या आएगा, चार, यानी अंतिम अंक जिस संख्या का चार है वही आंसर हो सकता है, जिसका इसके अलावा अंतिम अंक है वह आंसर नहीं हो सकता। ये चीज आपके लिए बड़े फायदेमंद हो जाती है, और वर्ग में मूल में तो ये एकदम रामबाण काम करती है। देखो अभी बताता हूं, देखो ठीक है, तीन का स्क्वायर करूंगा तो तीन का स्क्वायर क्या होता है, नौ है ना, तीन का स्क्वायर नौ, और सात का स्क्वायर भी करूंगा तो उनचास आएगा, नौ आ गया। पांच की बात करूं तो पांच, सॉरी चार तो लूं पहले, है ना, चार, चार का स्क्वायर करूंगा तो चार चौक सोलह आएगा, और छह का स्क्वायर भी करूंगा तो भी छह छंग छत्तीस, यानी लास्ट में छह आएगा। इसके बाद अगर मैं पांच के स्क्वायर की बात करूं तो लास्ट में पांच ही आता है, और छह की आगे बात करूंगा नहीं क्योंकि छह आ गया, सात आ गया, आठ आ गया, नौ आ गया, अंतिम अंक इतने ही हो सकते हैं। एक जीरो और है, उसका आंसर लास्ट में जीरो ही आएगा। ठीक है सर, जीरो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, ये माइंड में रखना है। अब देखो इसको माइंड में रखना बड़ा आसान है, है ना। कैसे साहब, एक और नौ योग दस, दो और आठ योग दस, तीन और सात योग दस, चार और छह योग दस, पांच और पांच योग दस, है ना। तो अब ध्यान रखिएगा, किसी भी किसी भी परफेक्ट स्क्वायर यानी किसी भी पूर्ण वर्ग, अब चलो पहले वर्गमूल बताता हूं। अब वर्गमूल में क्या होगा, पहले तो आप ये समझ लीजिए कि मैंने कहा कि यार दो सौ उन्नीस इसका स्क्वायर बताओ। आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन में एक ही संख्या है जिसका अंतिम अंक एक है, तो सॉल्व मत करो, उसको डायरेक्ट राइट लगा दो। क्यों साहब, मुझे पता है अंतिम अंक नौ है तो इसका स्क्वायर एक पे खत्म होगा। मैंने कहा एक हजार पच्चीस, एक, चलो एक हजार पच्चीस नहीं लेते हम, एक एक दो सात छह, इसका स्क्वायर हमें पता है लास्ट में छह है तो इसका स्क्वायर भी करूंगा तो भी छह आने वाला है। तो अगर जिसके भी अंतिम अंक में छह है वही आंसर हो सकता है, उसके अलावा दो ऑप्शन है वो कट हो जाएंगे, बहुत सहायता मिलती है इसमें, ठीक है। चलें अब इसका वर्गमूल देखते हैं, वर्गमूल देखते हैं। वर्गमूल क्या होता है, वर्गमूल क्या होता है, जैसे मैंने कहा पच्चीस का वर्गमूल, तो आप पच्चीस का वर्गमूल कैसे निकालेंगे, पच्चीस का अभाज्य गुणनखंड कीजिए, पांच गुना पांच आएगा, दो दो के पेयर बना लीजिए। तो अंडर रूट क्या कहता है, जो चीज अंडर रूट से बाहर आना चाहती है उसको अपने जैसा एक देना पड़ता है, है ना। तो पांच पांच दो के पेयर से बाहर आएगा केवल पांच, एक को तबाह कर देगा अंडर रूट। तो अंडर रूट से क्या होता है, दो दो के पेयर बनाओ और वर्गमूल निकाल लो। अंडर रूट यानी वर्गमूल है ना, स्क्वायर रूट इंग्लिश में बोल देते हैं। अब स्क्वायर रूट में अपन उल्टा देखेंगे, उल्टा ये सोचेंगे कि यदि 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 संख्या का अंतिम अंक, यहां अब उल्टा हो जाएगा, संख्या का अंतिम अंक अगर एक पांच सात नौ ये है तो जो वर्गमूल का अंक होगा, वर्गमूल का अंक, यस और नो, वर्गमूल का जो अंक होगा वो इनमें से कोई एक होगा। यहां पे भी आपको ऑप्शन में सहायता मिलेंगी और इसको सॉल्यूशन करने में भी आपको यही सहायता मिलने वाली है। देखो संख्या क्या है, एक तो चीज ये समझ लो कि जो भी संख्या परफेक्ट उसका वर्गमूल निकलता है उसका अंतिम अंक या तो एक होगा या चार होगा या नौ होगा या छह होगा या पांच होगा या जीरो होगा। मैं कहता हूं ये संख्या परफेक्ट वर्गमूल है क्या, मैंने कहा सात सात तीन, क्या ये परफेक्ट वर्गमूल है? आप कहोगे नहीं साहब, क्योंकि इसका अंतिम अंक तीन आ रहा है, तीन वाली परफेक्ट वर्गमूल नहीं हो सकती। तो कौन सी संख्या परफेक्ट, परफेक्ट का मतलब उसका एग्जैक्ट नंबर निकले। जैसे मैंने कहा छह सौ पच्चीस, तो इसका परफेक्ट निकल रहा है पच्चीस, है ना, और अंतिम अंक देखो पांच है, पांच आ सकता है। तो ऐसी संख्याएं आपसे कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लेता है कि निम्न में से परफेक्ट या पूर्ण वर्ग मूल, अ, पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है, इस तरह पूछ ले तो आपको अंतिम अंक ये चेक करने होते हैं। कौन से नहीं होते माइंड में रख लो, एक के बाद दो तीन नहीं होता, चार के पांच पांच है, सॉरी ओहो पांच के बाद छह भी है, सात नहीं हो सकता साहब, आठ भी नहीं हो सकता, नौ है, जीरो भी हो सकता है, तो ये चार नहीं हो सकती, ध्यान रखना, ठीक है। दो आठ तीन सात, ठीक है। अब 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 हमें क्या निकालना है, वर्गमूल निकालना है। वर्गमूल के लिए हम कैसे करते हैं, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे ही मैं आपके सामने ऑप्शंस करने की कोशिश करूंगा। आपको क्या करना है, सिंपल सा, पहले से एकदम सिंपल एग्जांपल देता हूं। मैं 625 का ही निकाल रहा हूं, 625 का वर्गमूल निकाल रहा हूं। आपको क्या करना है, पीछे से दो अंक छोड़ देने, पीछे से दो अंक छोड़ देने। पीछे से दो अंक से आपको क्या पता चलेगा, अंतिम अंक पता चलेगा। इससे क्या पता चलेगा, अंतिम अंक पता चलेगा, ठीक है साहब, अंतिम अंक पता चलेगा। और आगे वाला संख्या जो भी है, इसके अलावा जो पीछे दो संख्या तो छोड़ दो, उसके बाद में जो भी संख्या है उससे आगे वाला अंक पता चलेगा। कैसे साहब, यहां देखो छह, छह के आसपास स्क्वायर कौन कौन से हैं, तो छह के आसपास दो स्क्वायर है, एक तो है चार, है ना, चार दो का स्क्वायर होता है, है ना। छह के आसपास कौन से दो, एक इधर लिखता हूं ना, छह के आसपास कौन से स्क्वायर है, चार, ये किसका होता है, दो का स्क्वायर होता है। और इसके आगे कौन सा आता है, नौ, जो कि तीन का स्क्वायर होता है, ठीक है साहब। अंतिम अंक पांच है, तो पांच के लिए, पांच के लिए अंतिम अंक क्या आएगा, पांच ही आएगा, <clears throat> ठीक है साहब। पांच के लिए जो अंतिम अंक है वो तो पांच ही आएगा, ठीक है। अब देखो अंतिम अंक तो पांच आ गया, जो पहला अंक है वो यहां से पता चलेगा। यहां से कैसे पता चलेगा, आपको देखना है इसके पास वाला स्क्वायर कौन सा है, चार है, इसके आपको जस्ट ऊपर वाला स्क्वायर लेना है। इसके जस्ट ऊपर वाला स्क्वायर क्या है, चार है। चार किसका होता है, दो का होता है, तो पहला अंक क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा, पच्चीस आंसर हो गया, ठीक है साहब। आई बात समझ में, नहीं समझ में आई थोड़ा सा और समझाता हूँ, एक एग्जांपल और लेता हूँ, उससे ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पे ले लिया मैंने चार सौ इकतालीस, चार सौ इकतालीस, अभी आसान आसान बता रहा हूँ मैं, है ना। दो अंक पीछे वाले छोड़ दो, दो अंक पीछे वाले छोड़ दिए। यहां देख रहा हूं कि यार अंतिम अंक एक है, तो एक के लिए अंतिम अंक क्या आ सकता है, या तो एक आएगा साहब, या तो एक आएगा या आएगा नौ, है ना साहब। इकतालीस है, पिछले पिछले दो अंक छोड़ दिए, अब दो अंक छोड़ने से हमें यह पता चल गया अंतिम अंक या तो एक आएगा, एक के लिए अंतिम अंक क्या है, या तो एक आएगा या फिर नौ आएगा, ठीक है साहब। और प्रथम अंक क्या आने वाला है, प्रथम अंक आने वाला है दो का स्क्वायर चार है, इसके जस्ट पास वाला, ऊपर या पास वाला, वो सीधा सीधा दो का स्क्वायर ही होता है ये चार, तो अंतिम अंक, पहला अंक क्या आएगा, दो आएगा, तो दो इक्कीस दो उनतीस। अब इन दोनों में से आंसर कौन सा सही है हमें पता है, क्योंकि देखो चार के आसपास कौन सा है, ऊपर या नीचे देखूं तो चार ही है और नीचे देखूं नौ, तो ये किसके पास है, ऊपर वाले के पास है, तो आंसर भी छोटे वाला आएगा, इक्कीस इसका आंसर आ जाएगा। और एग्जाम्पल से समझाता हूं ताकि और समझ में आए। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं सड़सठ चौबीस, यहां ही लेता हूं मैं एग्जांपल ताकि आपको एक एक चीज समझ में आए। मैंने क्वेश्चन ले लिया सिक्सटी सेवन चौबीस, ठीक है साहब, अंतिम दो अंक छोड़ दूंगा, ठीक है साहब। चौबीस यानी लास्ट अंक चार है, तो अंतिम अंक चार है तो या तो आठ आएगा इसका अंतिम अंक या दो आएगा, तो आंसर या तो दो आ सकता है या आठ आ सकता है। अब देखूंगा आगे की संख्या क्या है, सड़सठ है, सड़सठ के आगे आसपास स्क्वायर क्या होता है, है ना, <clears throat> अपने उनचास, उनचास के बाद क्या आता है, सात, आठ का स्क्वायर चौसठ, यानी सिक्सटी फोर हो सकता है, जो कि किसका स्क्वायर है, आठ का स्क्वायर है। और इसके बाद देखूं तो नौ का स्क्वायर क्या होता है, इक्यासी होता है, नौ आ सकता है। अब, अब ये चेक करना है कि भाई साहब की सड़सठ आ गया ना, तो सड़सठ के जस्ट ऊपर वाला कौन सा है, चौसठ है, तो चौसठ है तो पहला अंक क्या होगा, आठ होगा। सड़सठ से जस्ट ऊपर वाला पहला अंक होता है, यानी आठ और आठ। अब दो आंसर आ सकते हैं, या तो बयासी आंसर होगा या अठासी आंसर होगा। ये चेक करने के लिए हम देखते हैं ये सड़सठ किसके पास है, तो सड़सठ अगर ऊपर वाले के पास है तो छोटी संख्या आंसर हो जाएंगी, यदि सड़सठ नीचे वाले वर्ग के आसपास है तो नीचे वाली यानी बड़ी वाली संख्या हो जाएंगी। सड़सठ देखो चौसठ के ज्यादा पास में है, इक्यासी से बहुत दूर है, तो ये, ये वाला ऊपर वाला आंसर आएगा, बयासी आपका आंसर आ जाएगा। इसका परफेक्ट अंडर रूट क्या आ जाएगा, बयासी आ जाएगा। आई बात समझ में? इस तरह आपको क्वेश्चन करने होते हैं। एक क्वेश्चन और लेता हूं, सत्तावन छिहत्तर। चलो एक क्वेश्चन लीजिएगा सत्तावन छिहत्तर, और पॉइंट में ले लेते हैं, चलो यार, है ना। मैंने कहा साहब सत्तावन पॉइंट छिहत्तर का आंसर निकालो, सत्तावन पॉइंट छिहत्तर का। अब इसका निकालो, है ना। अब इसको निकालने के लिए तरीका क्या है, इसका तरीका क्या है, आप पहले तो इसको हटाओ, तो ये कितना हो गया सत्तावन छिहत्तर, हटाऊंगा पॉइंट तो डबल जीरो नीचे आ जाएगा। सौ का अंडर रूट, अब हम अंडर रूट डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं कि ऊपर का अपना अलग निकालो साहब और नीचे का अपना अलग निकाल लो साहब। तो नीचे का तो सौ का तो हमें पता होता है दस होता ही है, एक जीरो कम हो गया। अब इसका निकालना है, इसका निकालने के लिए अगेन वही काम करना है, थोड़ा सा मार्कर चेंज करूं। <coughs> देखो सत्तावन छिहत्तर है, पीछे की दो संख्या छोड़ दो, ठीक है साहब। यहां से छह मिला, छह किसके आता है साहब, चार और छह के आता है, तो ठीक है, एक संख्या चार हो सकती है, एक संख्या छह वाली हो सकती है। अंतिम अंक पता चल गया। पहला अंक किससे पता चलेगा, सत्तावन से। सत्तावन के जस्ट ऊपर वाला कौन सा होता है, उनचास, उनचास, ठीक है। ये किसका स्क्वायर है, सात का स्क्वायर है, तो उनचास सात का स्क्वायर है, तो पहला अंक हमें मिल गया, जो कि क्या होगा, या तो सात चौहत्तर आएगा या छिहत्तर आएगा। अब इसमें से आंसर कौन सा होगा वो देखेंगे, इस किसके पास है सत्तावन, उनचास और आगे आठ का स्क्वायर क्या होता है, चौसठ। उनचास और सत्तावन में अंतर कितना है, एक पचास हो गया, उनचास और एक पचास और सात, यहां अंतर साहब आठ का आ रहा है, और यहां देखूं तो सत्तावन और तीन, साठ और साठ और चार, सात का अंतर आ रहा है साहब, ठीक है साहब, चार तीन सात का। तो किसके ज्यादा पास है, इसके ज्यादा पास है, यानी इसके ज्यादा पास है, यानी नीचे वाले के ज्यादा पास है, तो बड़ी वाली संख्या आएगा, ये हो जाएगा छिहत्तर। तो आंसर यहाँ छिहत्तर बटा दस यानी सेवन पॉइंट सिक्स का होल स्क्वायर क्या होता है, सत्तावन पॉइंट छिहत्तर होता है, या फिर सत्तावन पॉइंट छिहत्तर का परफेक्ट अंडर रूट सात पॉइंट छः निकलेगा। तो इस तरह आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। आई होप मैं आपको समझाने में सफल रहा होगा। एक क्वेश्चन और ले लेता हूं, लास्ट क्वेश्चन ले रहा हूं साहब, इसे समझ जाइएगा, बाकी हम जब प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चन तब देखो, क्योंकि प्रैक्टिस तो आप ही को ही करनी है ना भाई मेरे, प्रैक्टिस तो आप ही को ही करनी है। देखो ये परफेक्ट वाले ही पूछते हैं आपसे ना, वैसे नहीं पूछेंगे आपको, वैसे पूछेंगे तो भी मैं मेथड बता देता हूं आपको। देखो इधर देखिए, हम इकतीस छत्तीस ले लेते हैं और पॉइंट ले लेते हैं, चलो है ना। तो पता है यार नीचे तो दस आ जाएगा क्योंकि सौ आएगा, तो इसका अंडर रूट कर दूं, इसका इकतीस छत्तीस का अलग निकाल दूं। इकतीस छत्तीस लास्ट में छत्तीस है, इसको छोड़ दूंगा, छः आ रहा है यानी दो आंसर आ सकते हैं, चार और छः, चार और छः दो आंसर आ सकते हैं। चेक कैसे करूंगा, इकतीस से, इकतीस के ऊपर कौन सा होता है, पांच का स्क्वायर पच्चीस है ना, पच्चीस, तो आंसर पहला अंक हमें मिल गया, इससे ऊपर वाला स्क्वायर से पांच, यानी चौपन आएगा या छप्पन आएगा। अब पांच का स्क्वायर पच्चीस, आगे देखूं छह का स्क्वायर छत्तीस, किसके पास है इकतीस, यहां अंतर देख रहा हूं पांच और एक छह का आ रहा है, यहां पांच का ही आ रहा है, तो इकतीस छत्तीस के ज्यादा पास है, तो नीचे वाली बड़ी वाली संख्या बड़ी होगी, तो पांच छप्पन आएगा, इसका अंडर रूट छप्पन आ जाएगा, बट्टे में दस आ जाएगा, पांच पॉइंट छह आपका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह आप क्वेश्चन को बड़े आसानी से डील कर सकते हैं अगर आपको परफेक्ट स्क्वायर नहीं पता है तो, ठीक है सब। परफेक्ट स्क्वायर निकालना हो तो वो ऑप्शन से पता चल जाता है ना। तो इस तरह आप सोल्व कीजिएगा, स्क्वायर रूट ऐसे ही निकालने हैं आपको। और एक और मेथड होता है, वो होता है अभाज्य गुणनखंड, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये क्लास समझ में आई या नहीं आई, वर्ग और वर्गमूल हमने कंप्लीट कर लिया है। थोड़ा सा और बता देता हूँ वर्गमूल निकालने का <clears throat> जो अभाज्य गुणनखंड विधि है वो भी ध्यान रखिए, काफ़ी काम आता है क्वेश्चन में। क्वेश्चन बताऊंगा मैं जब काम आएंगी तब। इकतीस छत्तीस, इकतीस छत्तीस हम निकाल रहे हैं, ठीक है साहब। पहले तो क्या करें, इसका आप अभाज्य गुणनखंड करें। हमें पता है ये दो से विभाजित है तो दो लिखो, दो एकम दो, बचा कितना एक, दो पंजे दस, बचा एक, दो छिंग बारह, दो आठे सोलह, फिर दो से जा सकता है, दो से काटो, दो सत्ते चौदह, बचा एक, दो आठे सोलह और दो चौके आठ, फिर दो से जा सकता है, काट दो दो से, ठीक है साहब। अभाज्य गुणनखंड करने हैं इसको, दो तीय छः, दो नीम अठारह, दो दूनी चार, फिर दो से कट जाएगा, दो एकम दो, दो आठे, दो नीम अठारह, दो छिंग बारह, फिर दो से चला जाएगा, जाएगा साहब, दो आठे सोलह, दो नीम अठारह, दो नीम अठारह, दो आठे सोलह, ठीक है साहब। फिर दो से चला जाएगा, दो चौके आठ, दो नीम अठारह, अब दो से नहीं जाएगा, तीन से नहीं जाएगा, सात से जाएगा, सातों सातों उनचास, और सात से और चला जाएगा एक, अब एक बन गया।
अब आप इकतीस छत्तीस में से दो दो के पेयर बना लीजिए, मतलब ये दो एक पेयर बन गए, ये दो एक पेयर बन गए, ये दो एक पेयर बन गए, ये दो एक पेयर बन गए। तो अंडर रूट लेते समय एक एक लेते रहो। क्यूब रूट में क्या करते हैं, तीन तीन के पेयर बनाते हैं, याद रखना, साथ में बता रहा हूं। क्यूब रूट में तीन तीन के पेयर बनाते हैं और अंडर रूट में दो दो के पेयर बनाते हैं। दो का पेयर यहां से एक दो आएगा, यहां से भी एक दो आ जाएगा, यहां से एक दो आ जाएगा और यहां से सात आ जाएगा। तो कर लीजिए गुणा, दो दूनी चार है ना, और सात दूनी चौदह, तो चौदह चौके छप्पन, तो आंसर आ गया छप्पन। ये अभी हमने निकाला भी था है ना, आठ सात छप्पन, कैसे भी कर सकते हो, तो छप्पन आपका आंसर आ गया। तो इस तरह अभाज्य गुणनखंड कर सकते हैं। मान लो आपको कहा जाता कि यार ये करो कि इसका, मान लो संख्या आपके सामने ये होती कि तीन छः दूनी बारह, ठीक है, ऐसे लगी एक, तीन दूनी छः एक सात, ठीक है, दो एक कम दो, तीन दूनी छः, बासठ बहत्तर है, बासठ बहत्तर है। मैं क्वेश्चन कह रहा हूं बासठ बहत्तर एक संख्या है, इसका पूर्ण वर्ग होने के लिए हमें किस संख्या से, मिनिमम किस संख्या से गुणा करना चाहिए। तो आप क्या करते, अभाज्य गुणनखंड निकालते ऐसे। इस क्वेश्चन में अभाज्य क्वेश्चन समझ में आया क्या? क्वेश्चन ये है कि बासठ बहत्तर को किससे गुणा करूं, मिनिमम किस संख्या से गुणा करूं कि ये पूर्ण वर्ग बन जाए। तो मैंने बासठ के अभाज्य गुणनखंड करे तो दो से किया तो दो तीन छह है ना, हाँ, दो एकम दो, दो तीन छह, दो छह बारह। अब मैंने ये बना लिया। <clears throat> अब मैं ये देखूंगा कि मुझे ये पूर्ण वर्ग होने के लिए इसको क्या पूरे पूरे पेयर चाहिए। तो मुझे सात का पेयर मिल गया, ये कोई टेंशन नहीं है। दो का भी पेयर मिल गया, ठीक है साहब। दो का पेयर मिल गया, ठीक है साहब। दो का पेयर मिल गया, ठीक है साहब। एक इस दो को कोई पेयर नहीं मिला है तो मिनिमम मुझे इसका पेयर बनाना है, तो मिनिमम मुझे दो की गुणा करनी पड़ेगी। जैसे ही मैं इस संख्या को दो से गुणा करूंगा तो मुझे एक पेयर दो का और मिल जाएगा। सड़सठ बहत्तर का मतलब क्या है? सड़सठ जो भी है बहत्तर, जो बासठ बहत्तर है क्या, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब अब ये हो गया कि भाई साहब दो गुणा दो गुणा दो, देखो तीन पेयर बन रहे हैं क्या, एक दो तीन, दो दो दो, तीन पेयर तो पूरे पूरे बन रहे हैं, ठीक है साहब। एक गुना एक्स्ट्रा आ रहा है और सात का अपना पेयर बन रहा है, तो पेयर किसका नहीं बन रहा, दो का नहीं बन रहा। तो एक दो की और गुणा कर दूं, यानी इस संख्या में दो की गुणा कर दूंगा तो एक दो और आ जाएगा और दो का भी पेयर बन जाएगा और ये संख्या पूर्ण वर्ग बन जाएगी, है ना। तो इस तरह आपको माइंड में रखना है कि पूर्ण वर्ग बन जाएगी। तो दो का वर्ग करो, इसको दो से गुणा करो तो दो दूनी चार, सात दूनी चौदह, हासिल लगी एक, दो दूनी चार और एक पाँच और दो छह दूनी बारह, ठीक है साहब। अब देखो, <clears throat> अब ये देखो 125 44 एक पूर्ण वर्ग हुआ, निकाल के देखेंगे 125 44 को, 125 44 को निकालते हैं अंडर रूट, पिछले वाली दो संख्या को दो छोड़, ठीक है साहब।
125 को देखो, 125 को देखो, तो 125 को देखूंगा तो मेरे सामने क्या आ रहा है। अब देखो यहां अंतिम अंक 4 है तो संख्या या तो अंतिम अंक, संख्या का अंतिम अंक या तो 2 होगा या 8 होगा। ये सुनो, या तो 2 होगा अंतिम अंक, है ना, यहां लास्ट में 4 है तो अंतिम अंक या तो 2 होगा या 8 होगा। 125, 125 का स्क्वायर देखते हैं तो ये 11 के स्क्वायर के आसपास है, यानी 11 का स्क्वायर 121 के आसपास है। तो पहला जो अंक आने वाला है वो 11 आने वाला है। तो या तो 112 का है या फिर 118 का है। उसको चेक कैसे करूंगा, 11 के बाद 12 का स्क्वायर करो 144। ये 125 किसके ज्यादा पास है, ये 121 के पास ज्यादा है, ऊपर वाली संख्या के पास है, तो छोटी वाली संख्या आंसर हो जाएगा 112 का स्क्वायर, परफेक्ट स्क्वायर रूट हो जाएगा। ये देख लो, हमने यहाँ पे भी निकाल लिया, यहाँ पे भी निकाल लिया, सब कुछ को रिलेट आपके लिए कर दिया है मैंने, ठीक है साहब। तो आई बात समझ में, ये आपका वर्ग और वर्गमूल फिनिश होता है। अब बात करते हैं घन और घनमूल के बारे में। चलो घन देखते हैं। घन आपको वहां तक तो याद होने चाहिए साहब, 1 से लेके नौ, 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 नौ नहीं 10 तक, 10 तक तो याद होने चाहिए ना। 11 का भी याद कर सकते हो, वैसे तो कोई बड़ी बात नहीं है। चलो परंतु इतने तो याद होने चाहिए, इतने याद होने से आपका इसके बिना तो काम बनना नहीं है, ठीक है साहब। चलो स्टार्ट, आगे बात करते हैं साहब। तो आगे बात क्या करें, आगे बात करते हैं साहब किसी भी दो संख्याओं का, दो संख्याओं का घन कैसे निकालें। आपके दो तक ही काम बनेगा यार, 99 का क्यूब काफ़ी बड़ी संख्या हो जाती है, उससे ऊपर आपके क्वेश्चन नहीं पूछेगा। तो उससे ऊपर पूछे तो गुणा करना तो है ही, गुणा करना तो आता ही है, गुणा करके देख लेना, कोई प्रॉब्लम वाली नहीं है। तो हेडिंग डाल दो साहब, दो संख्याओं का घन, दो संख्याओं, दो संख्याओं का घन, दो संख्याओं वाले अंक का घन, है ना, वाले अंक का घन, ठीक है सर। अब बात करता हूं आगे। तो कैसे निकालते हैं, मान लो दो संख्याएं क्या है, ए बी है साहब, इसका क्यूब निकालना है, तो कैसे निकालेंगे। वैदिक गणित है साहब, वैदिक गणित का मेथड है, बाकी सारे मेथड ज़्यादा इतने कारगर नहीं है, ये ठीक है। ए क्यूब आता भी ये कहाँ से, ए प्लस बी के होल क्यूब से। ए क्यूब लिखेंगे, ऐसे स्लैश करके लिखेंगे, कैसे करेंगे समझ जाओ। 3, ए की पावर एक कम करो, ए स्क्वायर, बी की पावर बढ़ाओ बी, फिर स्लैश लगाओ, 3 लगाओ, ए की पावर एक कम और करो यानी ए होगी, बी की पावर एक और बढ़ाओ, बी स्क्वायर आ गया, स्लैश ए की पावर एक और कम करो, बी की एक बढ़ाओ तो बी क्यूब। तो आपको याद है ए प्लस बी का होल क्यूब भी कुछ इस तरह का बनता है, है ना, three A square B, A three A B square plus B cube, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। एक छोटा सा एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं, 12 का स्क्वायर, 12 का स्क्वायर कर, 12 का cube, sorry cube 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 cube, ठीक है। <clears throat> क्या करूंगा मैं, दो संख्याएं यहाँ पे, एक का मान क्या आ गया, एक आ गया, बी का मान क्या आ गया, दो आ गया, ठीक है साहब। एक का क्यूब यानी एक का क्यूब एक ही होता है, थ्री गुना ए स्क्वायर यानी एक, एक का स्क्वायर एक, बी का बी केवल बी यानी गुना दो गुणा थ्री, एक का एक ही है, दो का स्क्वायर करना है यानी पावर बढ़ा देनी है और फिर दो का क्या कर देना है, क्यूब कर देना है, ठीक है साहब। सॉल्व करो इसको, एक तीन दूनी छः, ये दो का स्क्वायर चार तीन बारह, ये तीन का क्यूब आठ, ठीक है साहब। अब इसको सॉल्व करके लिखना कैसे होता है वो समझो। आठ का आठ लिख दिया, यहाँ पे एक ही डिजिट है, एक ही, आपको एक ही डिजिट उतारनी है, आठ। अब यहाँ बारह है, इसमें से एक ही डिजिट लेनी है, एक को कैरी कर देनी है, तो इसको ऐसे डील करो, एक बटा दो है नहीं, तो दो तो नीचे आ जाएगा और एक इसके पास कैरी चली जाएंगी, एक इसके पास कैरी चली जाएंगी, हासिल पाई एक इधर चली गई, छः और एक क्या हो गया, सात हो गया। अब ये ये सात हो गया, कोई दो डिजिट का नहीं है तो सात का सात उतार लो और यहाँ एक का एक उतार लो, तो आंसर क्या आ गया, एक सात दो आठ, यही बारह का क्या होता है, क्यूब होता है। तो इस तरह आपको इसको सॉल्व करना है। आई बात समझ में? एक और करते हैं, और करते हैं, आराम से करो, समझो, ये दो तीन सवाल करोगे तभी समझ में आएगा। इसी को हटाता हूँ मैं, चौबीस का क्यूब कर लेता हूँ, चौबीस का क्यूब कर लेता हूँ। चौबीस का क्यूब वैसे तो चौबीस गुना चौबीस गुना चौबीस कर सकते हो, परंतु अपन इस मेथड से करते हैं, दो चार क्यूब, ठीक है साहब। ए की वैल्यू क्या आ गई दो, बी की वैल्यू क्या आ गई चार। सबसे पहले तो जो पहली संख्या है उसका क्यूब करूंगा, दो का क्यूब करूंगा, ठीक है साहब। एक से लेकर नौ तक तो याद होने चाहिए साहब, एक से नौ तक तो याद होने चाहिए। चार, चार का क्या करूं मैं अब, क्यूब करूं, सॉरी चार है ना, अब छोड़ो, अब तीन लिखना है, यहां पे इसकी पावर एक कम कर दूं यानी दो का स्क्वायर कर दूं और दो दूसरा वाला अंक है उसकी पावर लाता जाऊं यानी चार आ गया। अगली बार भी तीन करना है, इसकी पावर एक कम और कर देनी है और इसकी पावर एक और बढ़ा देनी है और लास्ट में तो लास्ट वाले की पावर तीन कर देनी है। तो शुरुआत वाले और अंत वाले में तो कोई गुणा नहीं होता, यहाँ तीन तीन की गुणा और होती है, ठीक है साहब। अब लिखो दो का क्यूब कितना हो गया साहब, आठ हो गया, तीन, आ, तीन गुना दो का स्क्वायर चार गुणा दो का स्क्वायर चार, ठीक है साहब, चार तो था ही। यहाँ तीन गुना दो गुना चार का स्क्वायर सोलह, ठीक है साहब, और चार का क्यूब चौंसठ, यहाँ तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएंगी, ठीक है। आराम से आगे भी कीजिएगा, आठ लिखिएगा इसको, इसको लिखता हूँ तीन चार चौक सोलह, सोलह बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस, ठीक है साहब। आगे देखो, इसको देखो, है ना, तो सोलह दून सोलह बत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस इंटू दो, अड़तालीस इंटू दो छियानवे, तो ये नाइन्टी सिक्स हो गया और ये चौंसठ का चौंसठ हो गया। अब हमें तो इनमें से एक एक डिजिट उतारनी है, तो चौंसठ में से मैं एक डिजिट उतारूंगा तो यहां से तो चार आ जाएगा, छह कैरी हो जाएगा, तो छह इसमें चला गया, ठीक है साहब, छह इसमें जुड़ गया, छह इसमें जुड़ गया, यानी ये छियानवे प्लस छह यानी कितना हो गया साहब अपना <clears throat> एक सौ दो।
102 में से एक ही लेनी है डिजिट, तो अंतिम हमें दो ही मिलने वाला है। ये 10 तो भाई साहब आगे कैरी होके अगले में चला जाएगा, ठीक है साहब, अगले में हासिल पाई बन जाएगा। तो ये क्या बन गया साहब, 48 प्लस 10 यानी अट्ठावन, अट्ठावन बन गया। इसमें से एक ही लेना है जो कि 8 आएगा, 5 इसमें हासिल पाई चला जाएगा, 8 और 5 13, ये तो अंतिम अंक है, इसको पूरा ही उतार लो 13। तो 13 8 2 4 138 24 किसका आंसर होता है, 24 का क्यूब कितना आता है साहब, <clears throat> 138 24। तो इस तरह आपको सॉल्व करना है, आराम से कीजिए, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, आराम से कर सकते हैं, ठीक है सब। 138 24। आगे देखते हैं, इरेजर कहाँ गया, 33 का क्यूब और देख लेते हैं, एक क्यूब और देख लेता हूँ, <clears throat> उससे आपको मेथड में थोड़ी सी सहूलियत मिल जाए, है ना। वैसे सेम अंकों वाले के लिए थोड़ी सी और ट्रिकें चलती है, चलो हम थोड़ा अलग ले लेते हैं ना। 41 का देख लेते हैं, 41 का क्यूब क्या होगा। तो सबसे पहले तो 4 का क्यूब, ठीक है, यहाँ 3 गुना 4 की पावर 2, 1 की पावर 1। अगली बार 3 गुना 4 की पावर 1 कम 1 की पावर 2 गुना 1 की पावर 3, ठीक है सर। 4 की पावर 3 कितना हो गया, चौसठ, तीन का इस, तीन, चार का स्क्वायर सोलह, सोलह बत्तीस सोलह तिया अड़तालीस, ये आ गया। थोड़ा फास्ट चल रहा हूँ। यहाँ देखो चार तीय बारह, एक की तो रामायण ही नहीं है, कोई टेंशन ही नहीं होती एक की गुना, और यहाँ एक। अब यहाँ से तो एक आएगा साहब, यहाँ से दो, सॉरी यहाँ से एक आएगा ना, यहाँ से दो आएगा, एक कैरी चला जाएगा, ये उनचास हो जाएगा, इसमें से नौ आएगा, चार कैरी चला जाएगा, ये चौसठ और चार अड़सठ हो जाएगा, तो अड़सठ, सॉरी चौसठ और चार कितना हो गया अड़सठ, तो अड़सठ नौ दो एक, six eight nine two one cube किसका होता है, इकचालीस का होता है, six eight two nine two one, ठीक है सब। तो इस तरह बड़े आराम से आप सॉल्व कर सकते हो। यही मेथड ज़्यादा बेस्ट रहता है, बाकी बहुत सारे मेथड हैं करने को कर सकते हो, आपकी कोई, आपकी जिसमें अच्छी प्रैक्टिस हो उसमें लगा सकते हो, कोई ऐसा फास्ट एंड रूल नहीं है कि भाई साहब इसी से चलना है ना। आई बात समझ में, ये तो आ गया क्यूब। अब चलते हैं घन के बाद घन मूल में। आपसे दो संख्याओं का ही पूछेंगे, उससे बड़ी संख्या है गुणा करके देखो, या फिर आप ऑप्शन से चेक करो, जो कि अभी आपको बताऊंगा कैसे चेक करना है। अभी जो बात करते हैं घन मूल की बात करते हैं, वो भी बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, और उसको निकालना वैसे ही है जैसे आपने वर्गमूल निकाला था ना, वैसे ही निकालना है। जैसे six eight nine two one का ही निकालते हैं ना, six eight nine two one का ही निकालते हैं। चलो, ताकि हमें आंसर तो पता हो ना परफेक्ट, क्योंकि परफेक्ट संख्या बनाना थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक हो जाती है ना। <clears throat> पता चला नॉन परफेक्ट है तो उसका तो पॉइंटों में कुछ भी आएगा, उसको वो आपसे पूछे नहीं जाते। देखो वो फिर आप उससे कर लीजिए, अभाज्य गुणनखंड से कर लीजिएगा, है ना, उससे कर सकते हैं ना, दो दो के पेयर, तीन तीन के पेयर बनाने हैं इसमें।
बात करते हैं इसमें, जैसे पहले तो आप ये समझे कि यार आपको अपन को पता होना चाहिए अंतिम अंक क्या आता है। तो पहले मैं बताऊं, सिंपल बात करूं तो संख्या है तो संख्या का जो क्यूब है, घन है, उसका देखते हैं। अगर संख्या वन होगी तो इसका क्यूब का भी अंक क्या आने वाला है, वन, वन का क्यूब वन होता है। अगर दो होगा तो दो है तो अंतिम अंक इधर क्या आने वाला है, अंतिम अंक की बात हो रही है, ठीक है साहब, दो तिया आठ, आठ आने वाला है, ठीक है साहब। अगर मैं बोलूं तीन तो तीन तिया नौ तिया सत्ताईस यानी सात आने वाला है। चार की बात करूं, चार चौक सोलह चौक चौसठ यानी चार ही आने वाला है, ठीक है। पांच की बात करूं तो अगेन पांच ही आने वाला है, ठीक है साहब, इसको हटाओ। छह की बात करूं तो छह छंग छत्तीस और छत्तीस और छह, छह दो सौ सोलह, छह ही आने वाला है, ठीक है साहब। सात की बात करूं तो तीन आने वाला है, तीन सौ तैंतालीस। आठ की बात करूं तो पांच सौ बारह, दो आने वाला है। नौ की बात करूं तो ये वन आने वाला है, है ना, नौ का नौ आएगा या वन आएगा, एक मिनट, <clears throat> नौ सात सौ उनतीस होता है ना, तो नौ ही तो आएगा, सात सौ उनतीस होता है नौ का, है ना। दस का यानी जीरो का तो जीरो आने वाला है। अब यहां सुविधा बड़ी अच्छी है, यहां सुविधा बड़ी अच्छी है। अगर आपको जैसे पिछले वाले में प्रॉब्लम क्या हो रही थी घन वर्गमूल में कि भाई साहब अंतिम अंक से हम परफेक्ट नहीं बता रहे थे, अंतिम अंक हमें दो दो मिल रहे थे। जैसे मैं बात करूं यार अंतिम अंक अगर छह आया तो छह के लिए चार भी हो सकता है अंतिम अंक, है ना, चार के लिए और छह के लिए दोनों के लिए अंतिम अंक छह आ रहा था, है ना। चार का स्क्वायर भी करूंगा तो सोलह छः आएगा, छः का स्क्वायर करूंगा छत्तीस आएगा, छः आएगा। परंतु यहाँ इतना रगड़ा नहीं है, यहाँ परफेक्ट अंतिम अंक मिल जाता है, परफेक्ट अंतिम अंक। अगर लास्ट में छः आया है तो डेफिनेटली छः ही होगा, अगर लास्ट में तीन आया है तो डेफिनेटली सात ही होगा, है ना। अगर दो आया है तो डेफिनेटली आठ ही होगा, और कहीं दो नहीं आ रहा है, ठीक है सब, ये फायदा है। अब इसको याद कैसे करना है, एक का तो एक ही होता है, चार का चार ही होता है, पांच का पांच ही होता है और नौ का नौ ही होता है। बाकी जो है दो और आठ दस बनाते हैं, सात और तीन भी दस बनाते हैं, छः और छः का भी छः ही होता है, ठीक है साहब। सात और तीन अगेन दस बनाएंगे और आठ और दो अगेन दस बनाएंगे। तो आपको दो और तीन में ही ध्यान रखना है, दो और तीन ये आपस में भाई बहन जैसे हैं, आठ और दो दस होंगे, सात और तीन यानी सात का तीन हो जाएगा, तीन का सात हो जाएगा, दो का आठ हो जाएगा, आठ का दो हो जाएगा। या फिर माइंड में अगर याद है आपके कि भाई साहब नौ तक क्यूब याद है तो आप हाथों हाथ खुद ही सोच लेंगे, ठीक है साहब। क्वेश्चन कराऊं अब, <clears throat> क्वेश्चन कराता हूं। अभी हमने जो देखा था उसी को ही कर लेते हैं, है ना साहब। क्या आया था हमारा आंसर, चलो कोई नहीं है ना, नहीं आया तो कोई बात नहीं, <clears throat> हम क्यूब रूट निकालना सीखते हैं। क्वेश्चन लेता हूं मैं आपके साथ, जैसे अभी आया था वो आया था सिक्स एट नाइन टू वन, ठीक है साहब, अड़सठ नौ सौ इक्कीस, ठीक है। यहाँ, यहाँ तीन संख्याओं को छोड़ना है, वहां घन नहीं था, वहां वर्ग था तो दो संख्याओं को छोड़ते थे, यहाँ तीन संख्याओं का। यहां से हमें पता चला एक, एक से हमें पता चल जाएगा कि इसका अंतिम अंक क्या आने वाला है, एक आने वाला है, ठीक है सर, कोई टंटा ही नहीं है। और शुरुआत वाला अंक यहां से पता चल जाएगा। अड़सठ के आसपास क्यूब देखना है, वर्ग मत देख लेना, क्यूब। तो हमें याद है साहब, एक का क्यूब, दो का क्यूब, है ना, ऐसे ही चार का क्यूब क्या होता है साहब, चौसठ होता है। तो इसके आसपास यानी इससे छोटे वाला क्यूब किसका है, चौसठ का है। ये किसका है साहब, चार का है, तो चार आ जाएगा, इकचालीस आंसर। बात खत्म, पैसे हजम। आई बात समझ में, कितना आसानी से हो जाता है। चलिए कुछ और एग्जाम्पल करते हैं। तो चलो कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे एक सौ इक्कीस सड़सठ, इसका क्यूब रूट निकालना है, है ना, इसका क्यूब रूट निकालना है साहब, ऐसा साइन लगाया जाएगा तीन, एक सौ इक्कीस है और ये सिक्सटी सेवन है। पिछले तीन अंक तो अलग छोड़ देने, तीन अंक छोड़ने हैं, दो नहीं तीन छोड़ने। यहाँ पे लास्ट में आया सात, तो अंतिम अंक मुझे पता चल गया तीन होगा साहब, है ना, सात है तो अंतिम अंक तीन होने वाला है। बारह, बारह किसके क्यूब के आसपास है, तो मुझे पता है तीन का क्यूब क्या होता है सत्ताईस, उससे ऊपर दो का क्यूब आठ, आठ के आसपास है बारह, इससे छोटा जस्ट कौन सा है, आठ है, किसका होता है साहब, दो का होता है, तो पहला अंक दो आ जाएगा, तो दो और तेईस, तेईस का क्यूब रूट ये, तो इसका क्यूब रूट क्या आ जाएगा, तेईस आ जाएगा। बड़े आसानी से कर लिया। अगला क्वेश्चन और कर लेते हैं, फटाफट देखते हैं ताकि हम आगे चल सकें। तीन सौ सात सौ तिरसठ, ठीक है साहब, तीन अंक छोड़ दिए, लास्ट में अंक तीन है तो किसका आएगा, ये भाई है सात का, तो अंतिम अंक सात आने वाला है। तीन सात दो आठ, ये तो याद रखने हैं, बाकी तो सेम सेम होते हैं, है ना। जैसे चार का पूछो तो चार का चार ही आता है, है ना, पांच का पांच ही आता है, तीन का पूछो तो सात आता है, सात का पूछो तो तीन आता है, दो का पूछो तो आठ आता है, आठ का पूछो तो दो आता है, ठीक है सर। तीन सौ, तीन सौ के आसपास देखते हैं, तीन सौ तैंतालीस नहीं, अपने ऊपर चलो, जैसे पांच का क्यूब कितना हो गया, एक सौ पच्चीस, छः का दो सौ सोलह, सात का अपना तीन सौ तैंतालीस हो गया ना, तो छः के आसपास आएगा। इससे जो छोटा होगा वो होगा दो सौ सोलह, है ना, जो कि है छः का क्यूब, तो छः ये इससे तीन सौ से जस्ट छोटा कौन सा है, छः, दो सौ सोलह, जो कि होता है छः का, तो यहाँ पे आ जाएगा सड़सठ, छः और सात, इसका क्यूब रूट सड़सठ हो गया। इसका हाथों हाथ बता दो, एक कटाया चार आया, चार का अंतिम अंक चार ही होता है, पिचासी, पिचासी से पहले देखता हूं तो देखो अपने छः का नहीं, सॉरी <clears throat> चार का क्यूब क्या होता है चौसठ, पाँच का एक सौ पच्चीस, तो चार ही होगा, चार इससे पीछे वाला पिचासी, यानी इससे आज पिछला कौन सा होने वाला है चौसठ, चौसठ किसका होता है चार का क्यूब, तो चार आ जाएगा इधर, चौवालीस इसका आंसर आ गया। तो इस तरह आप इसका घनमूल निकाल सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं होती, आराम से आप निकाल सकते हो, और चाहो तो आप इसके वैसे भी निकाल सकते हो, ठीक है साहब, कैसे, अभाज्य गुणनखंड से।
अभाज्य गुणनखंड वाले कब निकालने वो भी समझो। जैसे एक क्वेश्चन आपसे पूछ लिया, जैसे कि वर्गमूल में कराया था वैसे यहाँ पे भी करा देता हूँ कि भाई साहब क्वेश्चन लिखो, 343 में न्यूनतम किस संख्या की गुणा करूं कि वह पूर्ण घन संख्या बन जाए, पूर्ण घन संख्या बन जाए 343 को। तो अब यहाँ पे जब पूर्ण घन संख्या है तो आप इसके गुणनखंड करो 343 के। मुझे पता है ये 3 से कटेगा तो तीन एकम तीन, तीन से कटेगा भी नहीं कटेगा, कट जाएगा ना, काट देते हैं, तीन तीन छः चार दस नहीं कटेगा यार, तीन सौ तैंतालीस तीन से भी नहीं कटेगा, या इसको दो सौ तैंतालीस कर लो, सही रहेगा ना, दो सौ तैंतालीस कर लो, दो सौ तैंतालीस कर लिया, तीन से आप कट जाएगा, तीन छः तीन दो पाँच चार नौ कट जाएगा साहब तीन से, तो तीन आठ है चौबीस, तीन एकम तीन, फिर तीन से कट रहा है ये, है ना, सत्ताईस तिया इक्यासी, यहाँ फिर तीन से कट रहा है, तीन तीन सत्ताईस, फिर ये तीन से कट रहा है, तीन तिया नौ, फिर तीन से कट रहा है एक। तो आप जो लिख सकते हो 243 को तीन गुना कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच, चार बार पांच बार। अब आपसे पूछा है ये पूर्ण घन होनी चाहिए, पूर्ण घन के लिए तीन तीन के पेयर बनने चाहिए, तो ये तीन का पेयर तो बन गया, इन दो को एक तीन की ओर आवश्यकता है तभी ये तीन का पेयर बनेंगी और ये पूर्ण घन हो जाएंगी। पूर्ण वर्ग में दो दो के पेयर बनाते थे, पूर्ण घन में तीन तीन के पेयर बनाएंगे, इन तीन का बन गया, इन तीन के लिए एक तीन की और आवश्यकता है, तो मिनिमम तीन की गुणा करो तब ये संख्या पूर्ण घन हो जाएंगी, क्योंकि यहाँ पे पूरा पेयर बन जाएगा। तो इस तरह के भी क्वेश्चन आ जाए तो आप गलत मत करना। I hope आज आपको ये समझ में आया होगा, वर्ग, वर्गमूल, घन, घनमूल, ये सब आपके लिए कंप्लीट होता है। अगले लेक्चर में हम करेंगे इसके क्वेश्चंस, है ना। थोड़ा सा फास्ट जरूर चल रहा हूं, परंतु हमें मिक्स क्वेश्चन करना है, असली महारथी वहां बनेंगे हम। यहाँ हमें टॉपिक पता होना चाहिए, उसकी प्रैक्टिस आप जितनी कर सकते हो, आपके पास जो भी बुक है उससे कर डालो। मैंने मेथड्स आपको लगभग लगभग सारे बता दिए हैं, क्वेश्चंस में और जो चीज़ें होंगी वो आपसे डिस्क्राइब कर दूंगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलता हूं नए लेक्चर में, तब तक के लिए अलविदा। क्लास अच्छी लगी तो लाइक, नहीं हो तो सब्सक्राइब, बेल आइकन हिट जरूर कर देना। टेलीग्राम पे जुड़ जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद, जय भारत।